घर में पैसो की कमी ना हो इसके लिए आपको अपने घर में आने वाली उन शक्तियों को रोकना होगा जो आपके घर में पैसो को आने से रोकती है आज हमापो कोई जैसे चीज़ों के बारे में बताने जा रहे हैं जिने आप अपने घर में रखने से घर में पैसों के साथ इस तुक शांति का निवास करवा सकते हैं वास्तोदोश से मुक्तिपाने के लिए घर में कच्छुआ रखना काफी शुब माना चाता है जिस घर में कच्छवा होता है उस घर में धन और बरकत बनी रहती है फैंक्शुई के सिक्को को लेकर भी कई महत्व पून बाते कहीं गई है ये बहुत फल्दाई होता है इन सिक्को को घर में रखने से नकारात्म गुर्जा घर से दूर रहती है जिससे धन इवं सुक सम्रधी बनी रहती है फैंगशूई में पिरामिड को भी बहुत महत्व दिया गया है घर में पिरामिड रखने से घर में सकारात्म गुर्जा बनी रहती है धन और सुक में व्रधी के रास्तों को खोलने के लिए घर में श्रीयंत्र जरूर रखना चाहिए श्रीयंत्र को घर में रखने से बुरी शक्तियों से भी छुटकारा मिलता है वास्तु शास्त्र के अनुसार भगवान श्री कृष्ण की प्रिय वस्तू मोरपंक को भी बहुत महत्वपून माना गया है मोरपंक को घर में रखने से घरमी बरकत बनी रहती है तो ये थे कुछ उपाय जैसे की मोरपंक साथी साथ श्रीयंत वही पिरामिड एवं फैंक्शुई के सिक्के और कच्छुआ इन चीजों को अपने घर में रखने से आप अपने घर में पैसो के साथ सुक्ष शान्ती का निवास करवा सकते हैं सब्सक्राइब आर चानल और प्रेस दे बेल आइकन फोर मोर अप्डेट्स